अगर आप ये सोच कर बैठे होंगे कि सरकार आपकी सुरक्षा देगा, सरकार आपके लिए इतनी सुरक्षा देगा कि आपके घरों में चोरी नहीं होगी, तो आप इस भ्रम से बाहर निकल जाइए, क्योंकि सरकार अपने आप को नहीं बचा पा रही है, सरकार अपने विधायकों को नहीं बचा पा रही है, उनके घरों में चोरी हो जा रही है, तो आपको क्या खाक बचाएगी। आप अपनी सुरक्षा खुद कर लीजिए। जैसे गाड़ी के ऊपर लिखा रहता है कि अपनी सामान की सुरक्षा स्वयं करें, उसी तरीके से आप अपने घर के बाहर लिख लीजिए कि अपने घर की सुरक्षा स्वयं करें, क्योंकि सरकार आपको सुरक्षा देने वाली नहीं है। ये इसी कहानी को हम सुनाएंगे, लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे है, आप Janta Junction पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और अब आप सोच रहे होंगे कि हम ऐसा क्यों कह रहे हैं कि सरकार आपको सुरक्षा नहीं देगी। सरकार आपको सुरक्षा इसलिए नहीं दे रही देगी क्योंकि वो अपने विधायकों को भी सुरक्षा नहीं दे रही है। विधायक के घर में चोरी हो जा रही है और ये पहली बार नहीं हुई है, ये लगभग ये तीसरी बार चोरी है। इसके पहले भी चोरी हो चुकी है और अलग-अलग विधायकों के घर में चोरी हुई है और इस बार फिर से राजद के विधायक के घर में ही चोरी हुई है। इसके पहले भी राजद के विधायक के घर में ही चोरी हुई थी और वो भी सरकारी बंगले पर, जहां पर आपको सुरक्षाकर्मी तैनात रहते हैं, जहां पर सैकड़ों विधायकों के घर होते हैं, वहां से किसी विधायक के घर में अगर चोरी हो जाए तो आप सोचिए कि आप कितने सुरक्षित हैं। जी हाँ, एमएलए क्वार्टर जो है उसमें एक राजद के विधायक के घर में चोरी हुई है। राजद के विधायक का नाम है ललन यादव, साहेबपुर कमाल के विधायक हैं और इनके घर में चोरी हुई है। ये दिल्ली गए हुए थे साहब, ये अपने घर में ताला बंद करके दिल्ली घूमने गए थे। पता चला कि इनके घर का टोटी जो है वो चोरी हो गया, बेसिन चोरी हो गया और जो भी सामान था उसे चोर उखाड़ कर लेके चले गए। और ये दो दिन में दो बार चोरी हुआ है। और वो उनके जो रिलेटिव हैं वो बताते हैं कि हम लोग घर बंद करके गए थे, जब वापस आकर देखते हैं तो दरवाजा कबड़ा हुआ था, अंदर घुसते हैं तो सारा नल जो है वो टूटा हुआ है, सारे नल का जो टोटी है वो, वो लेकर चोर जो है वो लेकर चले गए हैं। और उसके बाद वो कहते हैं कि ये दूसरी बार चोरी है। और इसके पहले अगर आप देखेंगे तो राजद के विधायक के घर में ही चोरी हुई थी। एक और राजद के विधायक हैं और राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह के बेटे सुधाकर सिंह के घर में चोरी हुई थी, उनके घर से भी नल चोरी हो गया था। और अब सवाल ये उठ रहा है कि भाई राज, राजद के विधायकों के घर से, या फिर यूं कहें कि विधायकों के घर से नल ही क्यों चोरी हो रहा है? भाई नल इतना महंगा है क्या? लाखों का नल होगा, हो सकता है भाई सरकारी बंगले में लगा हो, लाखों का नल होगा, चोर सोचता होगा कि उस नल को चुरा कर ले जाएंगे, अगर भंगार में भी बेचेंगे तो अच्छा खासा पैसा आ जाएगा। अब विधायक के घर में चोर घुस के नल लेकर जा रहा है और उसके बाद अब लोग सोच रहे हैं कि भाई तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार ने अपने विधायकों के घर में क्या सोने और चांदी का नल लगवा दिया है कि चोर जो आ रहे हैं वही खोल कर लेकर चले जा रहे हैं। और उसके बाद अब विधायक जो हैं वो कंप्लेन लिखवा रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हम घर में ताला बंद करके दिल्ली गए और जैसे ही हम दिल्ली पहुंचे हमें फ़ोन आया कि घर में चोरी हो चुकी है। मैंने पूछा क्या क्या चोरी हुआ है, तो जो मेरे रिलेटिव हैं वह यहाँ रहते हैं, उन्होंने कहा कि नल जो है, जितना नल था सब चोरी हो चुका है। सारे बाथरूम का जो नल है वो चोरी हो चुका है। तीन बाथरूम है और उसके बाद किचन है, फिर हॉल में एक नल था, सारा नल खोल लिया गया है और उसके बाद सब जो है नल चोरी हो चुका है। और अब सवाल ये उठता है कि सरकार जो है वो आम जनता को कैसे सुरक्षा देगी जब उसके विधायक खुद सुरक्षित नहीं है। जब आप एमएलए क्वार्टर पर जाएंगे तो आपको जो भी गेट दिखेगा वहां पर तीन से चार सुरक्षाकर्मी मौजूद रहते हैं। वो आपसे चार पांच सवाल पूछते हैं कि आप कहाँ जा रहे हैं, किससे मिलने जा रहे हैं, और उसके बाद वो प्रयास करते हैं कि आप जिससे मिलने जा रहे हैं उनसे वो फ़ोन पर बात कर लें और उनसे वो पूछ ले कि आपके घर में फलाना नाम का आदमी आ रहा है, क्या हम उनको भेजें। उसके बाद उधर से सूचना आती है कि हाँ भेजिए, और उसके बाद आपको भेजा जाता है। और नया वाला जो क्वार्टर बना है वो थोड़ा ज़्यादा ही इस मामले में आगे है, वहाँ पर हर गेट पर तीन चार सुरक्षाकर्मी आपको मौजूद मिलेंगे, लेकिन इसके बावजूद भी घर में चोरी हो गई है और घर का सारा नल चोरी हो गया। और अब आप सोचते रहिए कि भाई नल में ऐसा क्या था, लोहे का नल था या सोने चांदी का नल था जिसको चोर लेकर चले गए हैं और उसको भंगार में बेचकर अच्छा खासा पैसा कमाने वाले हैं। अब ये आप सोचते रहिए। राजद की ये दूसरे विधायक है जिनके घर में चोरी हुई है, और अब आप ये सोचिए कि अपने घर की सुरक्षा आप कैसे करेंगे। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहें Janta Junction.